नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपनों और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो जरूर देखो। देसी देख बिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बात बसपा सुप्रीमो की होगी और बहुजन समाज पार्टी की होगी, ठीक है। पार्टी बिल्कुल बड़ी दमदारी के साथ चुनावी मैदान में उतरी हुई है और मुकाबला बहुत टक्कर को है। और अब के जो परिणाम आएंगे वो बहुत ही चौंकाने वाले आएंगे। नुकसान कौन को सबसे ज़्यादा होगा और फायदा कौन को सबसे ज़्यादा होगा, ये तो आने वाले टाइम में ही मालूम पड़ेगा जब गिनती होंगी। लेकिन बसपा supremo mayawati और आकाश आनंद और बहन जी की रणनीति रंग लावेगी और कितनों रंग लावेगी ये आने वाले समय में क्लियर होगी। तो चलो बात अब उत्तर प्रदेश की कर लें। कैसरगंज लोकसभा सीट पर अभी तक भारतीय जनता पार्टी ने प्रत्याशी को ऐलान नहीं करो है। या के अलावा समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने भी प्रत्याशी की घोषणा नहीं करी है। कैसरगंज सीट यह समय देश की सबसे ज़्यादा चर्चित सीट है गई है, जहां जीतने को दावा तो सभी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक काई ने पत्ता नहीं खोले हैं। कैसरगंज लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में 3 मई को नामांकन को आखिरी दिन है, वहीं 20 मई को मतदान होगा और अभी तक तीनों दलन की ओर से प्रत्याशी को ऐलान नहीं करने से निर्वाचन क्षेत्र की सियासत गर्मा गई है। कई मीडिया रिपोर्ट में दावा करो जा रहा है कि 26 अप्रैल को दूसरे चरण को मतदान होने के बाद बीजेपी अपने प्रत्याशी को ऐलान कर देगी, लेकिन अब जबकि नामांकन में 72 घंटा ते भी कम वक्त बचो है, तीनों दलन की ओर से कैंडिडेट को लेकर ऊहापोह के बीच कुछ लोगों ने कथित तौर पर पर्चा भी खरीद लिए हैं, लेकिन वो भी आधिकारिक ऐलान को इंतजार कर रहे हैं। एक हिंदी अखबार की रिपोर्ट के अनुसार कैसरगंज की सीट पर 3 स्थानीय नेता और एक बाहरी नेता ने पर्चा खरीद लियो है। राजनीतिक जानकारों की माने तो सपा और बसपा अभी बीजेपी के फैसले को इंतजार कर रहे हैं। प्रत्याशी के ऐलान भी में है रही देरी ते ये सवाल भी उठ रहे हैं कि 3 मई को नामांकन के बाद कैंडिडेट के पास प्रचार के लिए सिर्फ 15 दिन बचेंगे। नेता और संभावित प्रत्याशी यह बात को लेके भी चिंतित हैं कि वो इतने कम समय में प्रचार कैसे कर पाएँगे पूरे क्षेत्र में, कैसे कवर करेंगे? अभी तक सपा प्रमुख अखिलेश यादव और बसपा चीफ mayawati ने भी यह पूरे मामले पर कोई एक्शन नहीं लिया है। सभी एक और जहाँ बीजेपी के फैसला को इंतजार कर रहे हैं, वहीं एहतियात या बात की भी बढ़ती जा रही है कि कहीं नामांकन को बखत न छूट जाए। यानी कि बसपा सुप्रीमो mayawati और अखिलेश यादव इंतजार कर रहे हैं कि बीजेपी को कौन कैंडिडेट मैदान में उतरेगा और वही के आधार पर दोनों को फैसला होगा। और ये चल क्या रहा है पूरे देश में, खास तौर से चल क्या रहा है। बहुजन समाज पार्टी अब के पूरो पुरानो हिसाब किताब सब चुकता करने वाली है और बड़ी मजबूती के साथ। कैसे चुकता करेगी? एक तीर दे दो दो निशाने लगाएगी पार्टी और प्रत्याशी भारी बहुमत के साथ जीतेंगे और जहाँ ना जीतेंगे वहाँ सीधा सीधा बीजेपी को धोखा डाल देंगे। ज़्यादा ज़्यादा कहने के लिए गुंजाइश नहीं है। बाकी आप समझदार हो और नई वीडियो में फिर आपके साथ रूबरू होंगे। जब तक के नहीं आ देसी देख बिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।